अस्वालेकुम दोस्तों वेलकम करते हैं आपका राकिबजिया की यूट्यूब चनल में आज बहुत important issue के उपर हम बात करेंगे that is जो कल University of Kashmir की तरफ से notification आई थी that the University of Kashmir is going to change the model question papers for UG and PG examers यानि जो भी इस ट्रॉंटर से UG और PG में admission नोंने लिया है उनका जो पेपर का pattern है या जो पेपर का model है वो change होगा क्योंकि जो हमारा system था traditional way आप system जिसमें questions पूशे जाते थे normal questions और एक routine memorization होता था ये experiment जो है वो 4-5 questions को memorize करता था और उस बेस पे वो किसी भी exam को qualify करता था और इस वज़े से हमारा जो education system है जिसमें काफी शिकायते आ रही थी कि इसमें quality का कहीं पे दाकल नहीं है कि एक बच्चा ना college अटेंड करता है ना किसी टेक्स्ट बुक पड़ता है बलकि कुछ notes इदर दे से लाके चार-पांच questions जो है memorize करके exam को qualify करता है और इस तरह से जो बच्चे पूरा साल college में या university में class अटेंड करते हैं और उन में और उन बच्चों में जो कभी college या university अटेंड करते ही नहीं है कोई difference नहीं रहता क्यूंकि वो student भी जो college continue आते हैं वही चार-पांच questions करते हैं और जो गर में बैठे होते हैं जो regular students नहीं होते हैं वो भी इनको memorize करते हैं और study material या जो ready made notes available होते हैं उनको लाके वो जो है उससे तैयारी करके exam को qualify करते हैं और यही system यनिवस्टी आफ कश्मिर में भी है और यही system जतने भी कश्मी यनिवस्टी के अफिलेटर college दे वहाँ पे चलता है लेकिन अब हम वाइस चांसलर डाटर नेलोफर खान का बड़ा शुक्री आदा करते हैं कि कल उन्होंने ये meeting बुलाई और उसमें एक्सपोर्ट से ये opinion जो है within one month कहा गया कि आप एक month के अंदर अपना report दे और जो model papers होते हैं उनको change करें और इसमें ज्यादा applied knowledge की तरफ ज्यादा तवज़े देनी चाहिए यानि सिर्फ simply question नहीं पूछने चाहिए बलकि एक बच्चे को evaluate करने के लिए different critical questions किये जा सकते हैं तो अब ये model paper तयार करना है इसके लिए committee बनाई गई है जो within one month जो है अपना report submit करेगी और उसमें जो recommendation होंगी तो उस base पे अब इस साल से जो है paper उसका pattern change होगा लेकिन वो committee कब आती है कब वो अपना report देती है मेरी गुजारिश है चतरे भी हमारे student इस वक्त college में ये इन्वस्टी में admission रोने लिया है या जिनके class बर्ग चल रहे है उनसे मैं फिर एक बार ये गुजारिश करता हूँ कि आप अपने class का जो lecture है उसके ओपर focus करें क्योंकि जो चीज़ आप class में सीखते हैं वो कहीं पे आपको नहीं सिखाए जाती इससे जो readyment notes आप इदर उदर से लाते हैं उनको छोड़ दीजे बलकि text books को पढ़िए और classes को attend कीजिए regularly इनको अपनी knowledge को increase कीजिए ताकि कल अगर exam में किसी भी किसम का कोई question आप से पूछा जाएगा तो आपको कोई परेशानी ना हो क्योंकि जो ये memorize करते हैं आप 4-5 questions आप कहीं से guess लेकर या कहीं से आप notes लाते हैं और उनको memorize करते हैं कभी अगर to the point question नहीं आता है तो उस वज़े से फिर आप परेशानी में आ जाते हैं लेकर अगर आपका concept clear होगा तो फिर exam में कोई भी question पूछे आप उसका answer दे सकते हैं तो इसने जरूरी है कि आप इन चीज़ों इससे पहले भी मैंने आपको काफी बार बताया है कि जो results आपके खराब आ रहे हैं उसका reason यही है कि आप सिर्फ notes के ओपर focus करते हैं आप कुछ selected questions को ही memorize करते हैं जब paper आता है तो उसमें एक दो question इदर उदर होते हैं तो आप उसका answer नहीं दे पाते हैं तो maybe अगर इस साल से paper का model different हाया तो उसमें आप और पर परिशानी में आ सकते हैं इससे आज से ही आप अपनी studies के ओपर focus करें और जो concepts हैं उनको clear करें टेक्स्ट बुक्स को पढ़ें और खास तोर से अपने college या इन्वस्टी के जो teacher साहिवान आपको पढ़ाते हैं उन से जरूर आप जो है कंसल्ट करें उनकी guidance काफी important है और साथ ही मेरी टाइचालर राकिब जिया तो आपके लिए है ही हम कोशिश करते हैं कि आपके जो concept से वो confusion है उनको दूर करें thank you very much खुदा आप